नमस्कार दोस्तों। सो फ्रेंड्स एनएचएम द्वारा स्वास्थ्य विभाग में वैकेंसीज एक बार फिर से यहाँ पर रिलीज़ कर दी गई। देख सकते हैं RICRUITMENT वेबसाइट पे आ चुका है। वेरियस अलग अलग पोस्ट यहाँ पे शामिल की गई। कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे ये वैकेंसीज यहाँ पर रिलीज़ की गई। आप सभी को बताना चाहता हूँ, इसमें STAFF NURSE के लिए वैकेंसी यहाँ पर आएंगी। इसके साथ साथ TECHNICIAN की पोस्ट भी इंक्लूड यहाँ पे कर ली गई। आप सभी को बताना चाहता हूँ, कुल मिला के पंद्रह पद इसमें आप पे शामिल किए गए और इसमें मेल और फीमेल, महिला और पुरुष दोनों यहाँ पे अप्लाई आप लोग यहाँ पे कर पाएंगे। मात्र एक छोटा सा इंटरव्यू आप सभी का यहाँ पे लिया जाएगा। इंटरव्यू के बेसिस पे ज्वाइनिंग आपको यहाँ पे दे दी जाएगी। तो दोस्तों, Nursing और TECHNICIAN की ये वैकेंसी यहाँ पे रहने वाली है। अंत तक आप लोग यहाँ पे इस वीडियो को जरूर देखें, पूरी जानकारी आपको वैकेंसी की मिलने वाली है। सबसे पहले इस वीडियो को यहाँ पे लाइक कर दें, लाइक करें इस वीडियो को, इस मेहनत को लाइक जरूर करें और इसी तरीके से वैकेंसीज की जानकारी आगे भी चाहते हैं तो पहले से चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप पे क्लिक करें। स्वास्थ्य विभाग की आगे आने वाली वैकेंसीज की इन्फॉर्मेशन इसी तरीके से पाते रहें। तो बिल्कुल शुरुआत कर देते हैं अपने अपडेट को और जो एडवर्टीजमेंट यहाँ पे जो जारी किया गया इसको यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। तो दोस्तों, भर्ती विज्ञापन हमने यहाँ पे ओपन कर लिया और एडवर्टीजमेंट यहाँ पे लिखा भी हुआ है, district health and family welfare society, civil surgeon Charkhi Dadri. यहाँ पे इनके द्वारा एनएचएम हरियाणा के तहत ये वैकेंसीज यहाँ पे आ चुकी हैं और इसके लिए आपको इंटरव्यू में शामिल हुए हैं। साफ साफ यहाँ पे देखिए वैकेंसी टेबल में इंफॉर्मेशन आपको दे दी गई। पहली जो पोस्ट यहाँ पे जो शामिल की गई STAFF NURSE की यहाँ पे रहेगी। STAFF NURSE के ग्यारह पद इसमें यहाँ पे शामिल किए गए। जनरल के इसमें पाँच पद हैं और बैकवर्ड क्लास के यहाँ पे तीन पद यहाँ पे शामिल किए गए। शेड्यूल कास्ट के यहाँ पे दो पद हैं और ईडब्ल्यूएस के एक पद यहाँ पे शामिल आएंगे और कुल मिला के ग्यारह वैकेंसी यहाँ पे शामिल की गई STAFF NURSE की पोस्ट के लिए। जो भी कैंडिडेट्स यहाँ पे Bsc Nursing की डिग्री रखते हैं बिल्कुल आप लोग यहाँ पे अप्लाई करें। यदि आपके पास Gnm का डिप्लोमा है तो भी आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। इसके साथ साथ आपको हरियाणा राज्य का Nursing काउंसिल में आप लोगों को रजिस्ट्रेशन भी होना आपका यहाँ पे ज़रूरी है। दसवीं कक्षा में हिंदी या फिर संस्कृत पास होना आप लोगों का ज़रूरी यहाँ पे बोला गया है। बयालीस ईयर उम्र आप लोग यहाँ पे रखी गई। बयालीस साल तक के सभी कैंडिडेट्स इंटरव्यू में शामिल आप लोग यहाँ पे हो पाएंगे। तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये आप लोगों को पर मंथ बेसिस पे ये सैलरी आपको यहाँ पे मिलेगी। एनएचएम के नियम के तहत ये वैकेंसीज यहाँ पे आ चुकी हैं और आपको यहाँ पे इंटरव्यू में शामिल होना है। तो इंटरव्यू का शेड्यूल भी आप लोगों को यहाँ पे बता दिया गया। तो रिटन टेस्ट आप लोगों का STAFF NURSE की पोस्ट के लिए यहाँ पे लिया जाएगा। तो चार दिसंबर दो हज़ार इक्कीस तीन बजे आप लोगों का रिटन एग्ज़ाम आपका रहेगा और जगह आप लोगों को ये बता दी गई, इस जगह पे जाके आप लोग जो है अपना एग्ज़ाम देंगे। और और दोस्तों रिटन टेस्ट का ये जो रिज़ल्ट है वेबसाइट पे आप लोगों को प्रोवाइड करा दिया जाएगा, डिस्प्ले कर दिया जाएगा। इसके बाद TECHNICIAN की यहाँ पे वैकेंसी है और TECHNICIAN की वैकेंसी में पाँच पद यहाँ पे शामिल किए गए। जनरल के तीन पद हैं, ईडब्ल्यूएस का एक पद है, शेड्यूल कास्ट का यहाँ पे एक पोस्ट यहाँ पे शामिल की गई। जो भी कैंडिडेट्स यहाँ पे बी फार्मा वाले हैं, डी फार्मा वाले हैं, आप लोग अप्लाई करें। Gnm और Bsc Nursing वाले कैंडिडेट्स भी TECHNICIAN की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और हिंदी या फिर संस्कृत जो है दसवीं कक्षा में पास होना आप लोगों का यहाँ पे ज़रूरी है। बयालीस साल तक के सभी कैंडिडेट्स आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। ग्यारह हज़ार एक सौ सत्तर रुपये पर मंथ बेसिस पे एनएचएम के अंतर्गत ये आपको सैलरी मिलेगी। इसके लिए भी आपको एग्जाम में शामिल होना है। तो यहाँ पे आप लोगों का रिटन टेस्ट या फिर इंटरव्यू की जो डेट है चार दिसंबर 2021 तीन बजे आप लोगों को इस जगह पे पहुँच जाना है। यहाँ पे आप लोगों का एग्ज़ाम लिया जाएगा और रिटन टेस्ट का रिजल्ट जो है ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको बता दिया जाएगा। इसके लिए आप लोग आवेदन करेंगे तो मैं आपको ऑफिशियल वेबसाइट की ओर ले चलता हूँ। तो दोस्तों देखिए, ये ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पे रहने वाली है एनएचएम हरियाणा और न्यू जॉब ओपनिंग्स में आप लोगों को यहाँ पे आना है। ये पूरा भर्ती का विज्ञापन है। यहाँ पे आपको एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट मिल जाएगा, इसको आप लोग डाउनलोड कर लें और इसको आप लोग यहाँ पे पूरा फिल करेंगे। इस एप्लीकेशन फॉर्म को आप लोगों को भेज देना है, तो इसकी जानकारी मैं आपको भर्ती विज्ञापन में दे देता हूँ। तो दोस्तों ये नोटिफिकेशन है, इसी में यहाँ पे लिखा है eligible candidates may apply in the office of the civil surgeon Charkhi Dadri for the below mentioned post under National Health Mission. Post are purely और contract basis up to the period of thirty first of March 2022 is likely to be extended further on performance basis and administrative approval. Application form may be submitted from 9 A M to 4 P M in the room number 146 with one set of self-attested documents of all the qualification, residence proof, caste certificate issued by the competent authority. तो दोस्तों आप सभी लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म जो है आपको ये आपको फिल करना है। इसके साथ साथ जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं फोटोकॉपी का सेट सेल्फ अटेस्ट करके एक सेट आप लोगों को आपकी क्वालिफिकेशंस का, आपके निवास प्रमाण पत्र का और जो भी आपका कास्ट सर्टिफिकेट है, अगर रिजर्व कैटेगरी कैंडिडेट है तो आपको कास्ट सर्टिफिकेट जो कि इशूड यहाँ पर रहता है अथॉरिटी द्वारा, ये आपको सारे डॉक्यूमेंट सेल्फ अटेस्ट करके भेज देना है। कहाँ पे भेजना है तो यहाँ पे देखिए एड्रेस दे दिया गया है, रूम नंबर 146। तो यहाँ पे आप लोग 9 बजे से 4 बजे के बीच अपना यहाँ पे आवेदन प्रस्तुत कर दें। सिविल सर्जन चरखी दादरी ये ऑफिस है, यहाँ पे जाके आप लोगों को अप्लाई करना है और इसी पते पर आप लोगों को भेज देना है। 31 मार्च 2022 इस डेट तक के लिए आप लोगों को ये ज्वाइनिंग मिलने वाली है। तो आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों यहाँ पे देखिए कुछ आपको यहाँ पे शर्तें फॉलो करनी है, जैसे कि लिखा हुआ है tentative date for interview is six of December 2021 9 A M for staff nurse only qualified in written test. दोस्तों रिटन टेस्ट में जैसे ही आप लोग क्वालिफाई हो जाएंगे, 6 दिसंबर 2021 को आप लोगों का STAFF NURSE की पोस्ट के लिए इंटरव्यू लिया जाएगा। 9 बजे से ये आपका इंटरव्यू शुरू होगा। और यहाँ पे लिखा है roll number will be allotted on the same day of the written test. तो जो भी आपका रोल नंबर है रिटन टेस्ट के दिन ही आप लोगों को अलॉट किया जाएगा। कोई भी ट्रैवलिंग अलाउंस नहीं मिलेगा आपको एग्ज़ाम में शामिल होने के लिए। जो भी है आप लोग अपने खर्चे पर जाके अपना यहाँ पे एग्ज़ाम देंगे। और इसके लिए मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स आप लोगों को बता दिए गए। स्किल टेस्ट के बारे में भी जानकारी आप लोगों को दे दी गई। नंबर ऑफ वैकेंसीज यहाँ पे इंक्रीज़ हो सकती हैं, डिक्रीज़ यहाँ पे हो सकती हैं और कभी भी वैकेंसी को यहाँ पे कैंसिल यहाँ पे किया जा सकता है। तो ये सारी जानकारी ऑलरेडी आप लोगों को इसमें प्रोवाइड करा दी गई। और दोस्तों जो कैंडिडेट्स यहाँ पे लोकल एरिया वाले हैं तो आप लोगों को 20 मार्क्स का वेटेज जो है आपको मिलेगा। 20 मार्क्स आपको मिलने वाले हैं जो लोकल एरिया वाले कैंडिडेट्स यहाँ पे रहेंगे। तो इस चीज़ का बेनिफिट अच्छी बात है आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगा। तो दोस्तों कुछ शर्तें जो आप लोगों को इम्पोर्टेंट दी गई थी वो मैंने आपको यहाँ पे बता दी। और इसमें एक और बात यहाँ पे रह रही है, आप सभी को बताना चाहता हूँ, इसमें आपको फ़ीस का पेमेंट भी आपको करना है। दो सौ रुपये पर एप्लीकेशन जो है आप लोगों को फ़ीस यहाँ पे प्रोवाइड करानी होगी। और इसकी जो लास्ट डेट है 2 दिसंबर 2021 शाम के 4 बजे तक का समय आप लोगों को दिया जा रहा है। तो 2 दिसंबर तक का समय है, आप लोग अप्लाई कर दें और एग्ज़ाम में आप लोग शामिल हो जाएं। तो दोस्तों ये अपडेट आपको कैसा लगा ज़रूर बताएं और उम्मीद करता हूँ इन्फॉर्मेशन आप सभी लोगों को मिल गई होगी। और जो फीस का पेमेंट है आप लोगों को बता दिया गया, कैश पेमेंट आपको वहाँ पे करना होगा काउंटर पे। डिमांड ड्राफ्ट चेक ये जो है अलाउ यहाँ पे नहीं होंगे। और सारे डॉक्यूमेंट्स भी आप लोगों को बता दिए गए, ये सारे डॉक्यूमेंट्स आप लोग सेल्फ अटेस्ट करके फोटोकॉपी का सेट आप लोग यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म के साथ प्रोवाइड कराते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट आपको बता दी गई, इसके माध्यम से आप लोग एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं और भर्ती विज्ञापन भी मीन्स नोटिफिकेशन भी आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगा। तो ये उम्मीद करता हूँ वैकेंसी की जानकारी आप सभी लोगों को यहाँ पे मिल गई होगी। लाइक कर दे इस वीडियो को, सबसे पहले इस वीडियो को यहाँ पे लाइक करें, इस मेहनत को लाइक जरूर करें और सब्सक्राइब कर लें। आगे की वैकेंसीज की जानकारी मिलती रहेगी तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप पे क्लिक करें। स्वास्थ्य विभाग की हर वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन इसी तरीके से आगे भी पाते रहे। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much.